सांची रेलवे स्टेशन से जो सीधा रस्ता जाता है वो ही चला जाता है स्टूपा तक स्टेशन से थोड़ा आगे निकलने से आता है बस्टॉप और उससे आगे स्वस्थ किंद्र स्वस्थ किंद्र के सामने है आटो स्टेंड वहां से आटो भाड़े पे लेके स्थूपा तक जा सकते हैं हाला कि देखा जाए वस्थ केंडर से स्थूपा की दूरी ज्यादा नहीं है पैदल भी जा सकते हैं पर स्थूपा एक पहाड के उपर है तो पैदल जाने से पहाड चरना पड़ेगा स्टूपा जाते वक्त रस्ते के बाए साइड में आता है संग्रायलाई संग्रायलाई की सैर हम अगले वीडियो में करेंगे अब हम लोग जा रहे हैं स्टूपा की तरफ संग्रायलाई पार करते हैं गारी पाहार चंड लगती है और इसी पहार के एकदम उपर है स्तूपा यह रस्ता साची स्तूपा जाने का निया रस्ता है जो बाद में बनाया गया है जो एक motorable road है और पुडाना रस्ता जिससे पहले लोग जाया करते थे वो एक सीड़ी वाला रस्ता है हम लोग अगर पैदल जाना चाहे तो वो सीड़ी वाले रस्ते से भी जाया जा सकता है अब हम लोग पहाड के एकदम उपर आ पहुचे हैं इस जगा पे इस सांची स्थित है पहाड के उपर की भूमी समतल और फैलाया हुआ है इसलिए यहां की वोगलिक स्थिती स्थिती स्थूपा जैसे समारक बनाने के लिए अनुकुल है कर दो कर दो कर दो कर दो यह है पुराना सीडी वला रस्ता जिसकी बाद हम पहले कर रहे हैं अब हम लोग स्थूपा की तरफ जाने वाले हैं वहाँ पर प्रमोध मिसराजी हमारे लिए इंतितार कर रहे होंगे वह यहां के केंद्रिय सरकार्ट द्वारा अनुमदित एक गाइड है स्थूपा के पीछे क्या इथियास और कहानी है वह यहां में बिस्त्रित रूप से वर्णन करने वाले है कि अधिर सुप्पार के साफ़ कि अधिर समय और के अधिर से प्रण जाद प्रमोध में वाले है मुआ है यहां मुआ है झाल झाल यह 1st century BC में इस तरह के चार गेट हैं, उसको 1st century BC में आंध्रा की एक डाइनिस्टी है, उसका नाम है सात्वाहन, गौतमी पुत्रा सात्कर्णी नाम का राजा है, उसने यहां पे यह चार गेट बनाए हैं इस तरह के, इसको केमिकल ओगरा लगा के क्लीन किया गया है, जो दे इस तूब जो है, वो 3rd century BC का है, उसको मोरिया डाइनिस्टी ने बनाया है, तो दरसल क्या है, मोरिया, सुंगा और सात्माहन, तीन डाइनिस्टी हो गई, जिन्होंने इनको कम्प्लीट किया है, और जिन लोगों ने भी यहां पे डोनेशन दिया है, तो यहां पे दो language यू बोसिसकर रहे हैं, तो यहां पे उनके नाम भी लिखे हुए है, महां थी और ajसे हरती पुत्रा वसेस, कत्याइन ऐसे उसे नाम जहें है वह बधिश्वं के लिखे हुए हैं, जैसे जो ओनतब हरों है, जैसे कि भाष्षी आर यहां तु यहां देखेंगे, यह यहां देखेंगे यह यहां देखेंगे यह यह यहां प्राकृत है और इंस्क्रिप्ट यह भ्रामनी इंस्क्रिप्ट आ अच्छा यह समझ वाली लाइन दिखाई दे रही है यह वुद्ध का एक हाथ है यह ये नेकलेस वाली लाइन ये वुद्ध का दूसरा हाथ है ये फ्लावर्स वाली लाइन जो है ये वुद्ध की पीछे की बैक साइड की पीट है ये वुद्ध के पैर है ये लोटस फ्लावर वील उपर अमरेला दिख रहा है ये पूरा मिला के वुद्ध का सार है अगर कोई यह अपनी पुरियन स्विलन का नथाई आएगा वो यहां लेडिया आएगा सब्सक्राइब एक नाइल फिट की यहां पर बुद्ध की एक इमेजेस जैसे आपने तालिबान को गेका नाम सणा अबामियान बुद्ध की बड़ी मूर्ती नहीं हो कि यह नहीं हो कि यह चिन्न क कि यह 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 जब लोटने लगते हैं तो लोगों को सीधिया देए यह संचे एक ट्री नीचे है एक ट्री उतर है इसाल को दिखाई दे रही है आकको यह उल्टी सीधिया है यह उनको उतर तेग में दिखाई गिया है एक राद को घर छोड़ के चले जाते है तो एक अंठग नाम का एक गोरा है उस पे बैठते है जंगल में जाके बोधबुच्चि को जाते है यह एक फ्री है, जब बुध को घ्यान क्राप्त हो जाता है तो बोधगिया के लोग यह पधाईजे रहे काफी चीजे एक डूसेरे गेटी दूसेरे टी पिए रीपीटे लिए नहाय ऑई के है? पुराना रास्ता यह ने जो से रोड जो है यह तो नया है। अभी जो उन्जे प्रिंदेगी के बादी और इसे एक गेट में कोलकाता मुजियम में रखना जाए है हाँ अर्भुट की जो रिमेंश है ना सकता है तो जैसे क्या यहां वालेगे जो वैस्टन गेट है यहां केके मैं स्थी सोरे बहुत पर रहे हैं जो चार से लोग दिखाई दे रहा है उनको लेक्स कहा जाता है चाहिज जपान ताइवान साउथ पोरिया में इनको लाभी बुद्धा का जाता है यह दोसो का नोट है ना इज़र बेध का पंडिया ने इसी गेट को लिया ऑसली और इनको economic god map टी अरधिया इसी लिए उसने दोबसों के नोट में रिस्पेक दिया है एंको चार मोटे लोग हैं कोई हशरा आये कोई सो रहा है, कोई जगर आ है, कोई रो रहा है पत्वी में डिफेंट लोग रहते हैं, उँगे जीने की स्टाइल डिफेंट होती है और यह प्रास्पयोटी के सेंबल है लोवर जो पैनल है, विर बेखली में एक ट्री हे, हाथी बुद्ध की पेर कर रा है बीच वाली पैनल में एक वी ले बुद्ध में अपना पहला लेक्षर जो है सागनात में दिया था डियर पार्क में टॉप में देखेंगे तीन इस्टूपा हैं चाय ट्री हैं जो भगवान बुद्ध ने सेवन जगह का विजिट किया था यह सेवन जगह जो है बुद्ध गया राजबीर वैसाली कुसी ने पर लुंदनी स्रावस्ती और पौसंभी उपर रहा है तो यह पूरा गेट जमीन में गिरा हुआ था यह पत्थ लगा के फिर से ख़ड़ कि लिए जो यहां आप देखेंगे अब आप यहां ने यहां से वो स्री लंका गएके साथ तो आज जो बोद्धर्म स्री लंका में है वो साची की बेहसे है इसलिए स्री लंका के लोगों ने वो नए टेंपिल बनाए वो सामने स्री लंका के लोगों ने वो सामने स्री लंका के लोगों ने यहां पर सामने स्री लंका के लोगों जिसे हम लोग डेमोक्रेसी पे विलीब करते हैं, उतरसल क्या है कि स्री लंका की गवर्मेंट को ये लैंड जोनेट किया इंडिया गवर्मेंट में और उन्होंने यहां पे टेम्पिल बनाया यहां से एक रास्ता है यहां से एक रास्ता है यह एकदम सीधे नीचे जाता है इनको वेकप काल दे दिया जाता था है चारवे उटेने के बाद यहां से सीधे जाते थे जैसे सीधे आप उकर जाएंगे एक दर इन आसले मतरे नी निचे गए Zusch kamp में से डाए ओता आक तो फ्रर वहां से तरह अडिक तो क्लाक पे नीचे गए तो भी उनको देनेकचरिय जो करना यहां से आने के बाद इसी तरह क सार, जिसे ये जो देखना है तो दिरसल कियाल ऑफे नीचे उठर जाते थे यहां से जो भी विक्ति एक पहला राउंड लगाएगा, उसको कहेंगे बुध्धुम्चर्णम्वच्छामी, जो विक्ति यहां से नीचे से एक राउंड लगाएगा, उसको कहेंगे धर्म्चर्णम्वच्छामी, जो विक्ति एक बाहर से राउंड लगाएगा, उसको कहें संग का मतलब है सुसाइट तो दरसल ये तीन भागों में डिवाइड है बुद्ध धर्म और संग उसके बाद क्या है कि जो रिती इन तीन चीजों को फालो करेगा यानि जैसे क्या है कि एक ग्यान है बुद्ध का पहले नाम सिध्धार्त और गौतम्तार्त जिब ग्यान प्र कि उसी ग्यान को जैसे आप जो देख रहे हैं तो बुद्ध को फिर तखागत और जो है बहुत सारे उनके जो है नए नाम भी भारत में आये तो यहां पर किया है कि पहला राउंड वाला है ये ग्यान से संबन्दिन को उत्ध का मतलब है कि नौलेज से तो जो अंदर जाए तो जैसे जो देखेंगे ऊपर जो है तो जैसे जो देखेंगे ऊपर जो है वो अम्रेला जो दिखाई दे रहा है उसको छप्र कहा जाता है जो रेलिंग दिखाई दे रही है अपने को उसको हर्मिका कहते है उपर वाजी ये जो डोम दिखाई दे रहा है इसको अंडा कहा जाता है जो जैसे क्या है ये चार गेठ है इनको तोरण कहा जाता है जो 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 उस सेफ का दिया गया है और यह जो जो ढों के उपर इस साइड नंच तो अपर यह उपर यह प्लास्टर लगा हुआ था पहले से अपर ऊब घ्लर किया हुआ था और बोध धर्म की जो धार्मिक बाते हैं वो लिखिव अपर जो है कि आधे साइब के लिखने एक ए जो बहुत भिख्षों है से वो कंट्री साइड से फुड होगरा मांग के लाते तो इन में रख दिया जाता था और यह आपस में भिख्षा पात्र होता है यह उल्टा है अभी तो कटोरा वुल्टा इसले करके रखा है गौर्मेंट में ताकि कोई कचड़ा उगरा उसमें नह प्राइब देते थे फिर यहां पर जैसे जो पुटिंग अबरा होती थी फिर आपस में जैसे कि एक बुपे अबरा लगाती है लोग डिस्टीट कर लें से इसको भी इन्वेडर जो से उन्होंने तोड़ दिया तो अपने को जैसे कि इसलामिक इन्वेडर जो पास हुए य जैसे क्या है 300 BC से लेके 1200 AD और उसके बाद आखरी तक और 1200 AD तक जो है यहां पर लोग रहते थे 300 BC से लेके 1200 AD da ack your Kingdom मों अकशिन अगर पॉलिटिकल सबरीटी हे तो है ये इन रहेगी और तो इंविडर आना जाना परड़ कुंई तो औरंगजेव भी यहां से पास हुए हैं यह विदीशा सहर जो आपने देखा है और वाकी अफगान काफी आए हैं अगर मांडू गया होंगे तो वहां के सुल्तान हो गरा है होसंग सहर भी बसा हुआ है तो बहुत सारे लोग उन्हें यहां से जो पास हुए हैं तो उनके बाति काफी रिमेंट्स भी यहां पर जाएंगे तो जायेंगे तो वहां हिंदू अपकर बुद्धिश्त गुफाय भी है और जैन गुफाय भी है तो दरसल क्या यह तेनों कम्मुनिटी शाथ में ही रहते थे कोई किसी का मनुमेंट्स नहीं चोड़ता था आज की देट मे देखेंगे तो कोई किसी का मनुमेंट नहीं को तो दरसल क्या है सिर्फ इनके अंतर लॉजिकली जो है फिलोस्पी के मद्वेड बाती और किसी जीट के लिए पर नहीं है इसमें समराज असोग ने बोध भिच्चु जो है उनको एक वार्निंग दिया है कि एक जो बोध भुच्चु तो दुष्म के भगवान बुद्ध की सिस्टमेटिक प्रेयर रही करेगा इसे बोध धर्म से निकाल दिया गए तो देखें यह असोग पिलर है इसका आधा पार्ट ब्रोपल में पड़ा हुआ है इसके टॉप में इस तरह के फॉर लॉइन खेपिटल तो नीचे म्यूजियम में रख़ी है इस तरह के फिलर इंडिया में टीन जहीं मिलें । एक साग़नाथ वाला जो है फुली प्रोटेक्टेट है उसका चार से इसलिए यह हमने महां से ऐक्सेप्ट किया इंड्यीन पर्म्रभा में ला गदी लिए तो दरसल क्या है कि यहां तर्वी चीज एकड़म ख्लियर लिखी हुई है जिसे जो देखना है आप यही में डाकुमेंटरी प्रूफ है तो आम जंता इसको असोग पिलर मान की अगर जो इतिहासकार है वो इसको एक फाउंडेशन इस्टोन नाम की शाची का पहला पर जब सम नहीं गाव में जाएंगे तो एक पस्तर लगा देंगे और पहेंगे दस काल के बाद वास्पिकल बन जाएगा तो यह जैसे प्रूंडेशन इस्टोन असोग पिलरी जो है फाउंडेशन इस्टोन इस्टोन पूरा प्लान यहां पर लिखा है एक जमीदार था जन्ना पेरत कारव में जाएगे तो फार्ट करती है उसने इस पिलर का इस्तिमाल को मतारा था उसको मालूम नहीं था कि एससोग है उसकमे यह प्लर ठूट लो प्रिक्षित मापर ऐसें तो इसरी जीहां आएंगे सार्फ़ यह एक दो औरिजिनल आप जो कि दिख रिखाय एक अपकिन में जाएंगे जिसे यह कॉलम पिलर जो है इसकी कॉपी मिलेगी तो अच्छा वागर चार सेर जो है वो जो है केपिकल ओरिजिनल है इसके उपर वाला जो फार्ट है अगर कॉलम मुह पर एक बना रख्था उनोंने वो इसकी कॉपी यह ध्यान दखना वो नहीं है और इजाद यहां पर नहीं है इस एरिये में हेलियोडोरस नामता एक ग्रीक याक्री आया है तो जो है विदीशा सहर यानि 10 किलो मीटर दूरी पर है उसी के टाइम में यह जैसे तरह की बेंडिंग में तो जो लिवरोके निहों से आये गए उहीं का एक इंफ्लेंस है और यह बनाने के पीज़े कुछ तो कारण में जैसे क्या है कि यह वो दिखनी उन्होंने एक चेंपिल बनाया था तो चेंपिल का मतलब एक कांश्यूंस खाथ इसमें बुदिस बुद्ध ने अपना पहला लेक्टिर जो है सावनाथ में लिया था यह दिख रहा है आपके इने यहां जो देख रहा होंगे जिसे कि यह जो है समराडक सो के याथ़ाएं दिखाई दे रहे हैं अपने को तो यह कलिंग युद्ध के लिये जा रहा हैं दूसरी चीज क्या है कि यह जो नीचे वाली पैनल जो दिखाई दे रही है यह कुछ लोंके माऊट के अंदर लोटस प्लावर की ब्रांच दिखाई यह बॉटम वाली जो खड़े हुए एक हाथ में इनके नेकलेस ओगरा दिखाई दे रही है आपको डिख रहा है आ तो यह से टाने खड़े होते हैं पर जैसे जो गेट कीपर आपने आपने ते जैसे कि यहां पे जी जा अब हमयाँ भी जा घंच में उसी को ही यहां पे दिख वे सबसे उपर जो देखेंगे एक लेडी खड़ी यह दो हाथियों के बीच में यह बुद्ध की माँ है इसका नाम है माया देवी सबसे उपर तो भगवान बुद्ध को यह यह जो है जैसे वहाँ पर जो है यह जो माया देवी है उनको जह सपने में उन्होंने एलीफैंट देखा था तो उसी एलीफैंट को वहाँ पर डिस्प्ले किया गया है और यह जो कॉलम देख रहे हैं सबसे उपर होर्स राइडर है उसके नीचे एक ट्री है ट्री के बगल में एक लेडी प्लेट में कुछ लेके खड़ी है इस लेडी का नाम है सुजाता इसने बुद्ध अब अबिगरमा रित एक राजा ना उना अजिए एक लिए अधिया इसमें लेट्ही नहीं और विद दरसल गया है यह पहले क्या है अब अब बाला डिम्पिन पहले कार की के सिर्थ में ढूम नहीं है कान्फिरन्स हाल भी नहीं है फरिक्रमा के लिए भी जगह नहीं है, तो दरसल क्या है इसे हैं कि झाल होता है और आर्खिटेक्ट इसमें इसमें इमेजिस नहीं है जो बुद्धिश्ट मॉंगके रिए फ्रोपीन को जो उन्हों कि प्लाड़ते ही किसा जैसे भड़्टीयां जो रेती है उनकी हग्डीयां हो गरा दूला के जिसे सैंडल बूल्ड हो गरा जैसे क्या है मिलां के जिसे वो नहीं करते हैं सबसे उपर वाली पैनल देख रहे हैं और जेंटिल पैनल अपर वाली है उसमें फाइब सूपा है और डोटिक उतने सेविंदेगे का विजिट दिया है बीच वाले में एक पैल से वोब अपना घर चोड़के चले जाते हैं एक गोड़े प्रेट बैट और गोड़ा इंकल बैट हो जाता है तो राइच साइड में प्रैक होगा जाता है तो जो लोर वाली पेनल है ने सेंटर में थी है वोद्गिया के लोग भवान पुझ को रिस्पेक्ट लेगी वाकी जैसे क्या है यह एक्षी दिखाई दे रहे हैं यहां पे त्नी है कि यहां बगल में वेलकम के लिए खरेंगी यहां अब बाती सुराउंडिंग में 45 स्टूप यहां जैसे जितने भी छोटे स्टूप यह पूरे यहां यह पूरे यह प्रिंसिपल इस अपर इस बाकि आप मॉंक्स के स्टूप अब रिखाई देरा है यह सामने वाला स्टूप इसमें क्या है रहा है गोत्म दूब्दू के दू पर लंदन ले गए से जब इंडिया इंडिया इंडिपेंडेंट हूआ है रेलिक्स लेके आया था कंग्स कर्दा है अधरन का नवंबर के आखरी संडे में यहां पर हर का लगता है ओधर्ण। उस के यह पूरी जगता है नहीं दूब्दू पर जाएर ने ने वहां वाहरा तो वहाँ टेंपिल के क्या है तो दरसल क्या है कि वो अस्थियां बाहर लग जिसे है वह तो अगी तिल चुटे में इसमें कुछ भी नहीं वहाँ आपको बताया है जो वक्ता डाइस्टी में आपको बताया इसी पीरेट का यह टेंपिल है दरसल क्या है इसमें गुठी होई मुठी रखी हुई है मुचलिंद नामा के नाग जब भगवान जुठी में हभस्या कर रहे थे तो दरसल क्या उसमें गुठी के समर में मौसून में सेड़ दिया बच्छाया देते हैं इसके वाइफ को यहाँ दिखाएगा यह जो देखने ह तो छाइना जपान ताइवान साजट पूरिया जाएंगे तो वहाँ बचलिंद नागी है उसके वाईफ की मॉठी जू है तो दैसल्सनियां तो दीख केंगा कि वहाँ सवस्कानिया नागी को दिखेंगे हैं नागी हैं नागी हुई ito kia मुठी की मुझा तन मुठी दिख बुद्ध का टेमपिल आता जाता है इसलिए जैसे क्या है कि वहाँ वह एक्टिविटी जैसे कि मल्या टेमपिल है उसके लीवालों पे और पुरी दिस्कुप्शन उगर लिखे लिए जैसे यह यह डूम देखें यह डूम पूरी तरह से था दाइट काई में और ऐसे वह निकलिएप जो आपने ईहा जायेंगे आज टीम-द। में अपटर जाएंगे तो वहाँ पर क्या है प्यंद्ध की पकी आजरेटी अटएक शिलएग अगे यहां पर जो है जब तेमप्रेचर 40-45 का हो जाता था तो मौंक जो है यानि करीबन जो है पांच फ्लोट नीचे जाके मेडिटेशन इस्टडी करते थे मगर क्या है कि इसको गवर्मेंट में पूरी तरह से बंद कर दिया है अचा गरसल क्या है कि इनको एनफ जगह वहां पर जाने की नहीं मिली है अचा एनफ जैसे जो जगह होती है जैसे कि एक ही आदमी उतर सकता है दूसरा और गया तो वहां अंदर वाली जो है वह इसमें क्लोज देखेंगे तो यह जगह कितनी गहरी है ऐसा यह मानते है कि तीन-चार फ्लोर को नीचे हो ना पीजिए कर्मी के मौसम में यह ठंड़क देती है हां जैसे किया अगर जूनागर जाएंगे अगर बुद्धिष्ट केव देखेंगे तो जूनागर के अंदर जो है गिरनार माउंते है आपने नाम सुनाओगा वहां एक किला है अपर कोट वहां वद्धिष्ट केव अभी रनिंग में चल रही है तो फाइफ फ्लोर नीचे है जैसे इस तरह यहां पर उजाला है ना वैसे पांच फ्लोर नीचे जाने के बाद इस जो है इसको जो है इतमे ज्यादा हाई राइट नहीं किया आई आई आए अगर जो है कभी भी सांची नहीं आए है सिर्फ सम्राड असोप या नहीं गौतम बुद्ध की अस्तियां कुसी नेकर से थोड़ी लाके जो हड़ीयां होती है तो उसके अंदर क्या है एक कुंटल और यह उन्हों ने थोड़ा सा सेंडल वोड़ जो है मिक्सप करवाय उनकी थोड़ी से हल्डीयों में और उसको चोरासी हजार भागों में डिवाइड किया से उसी चोरासी हजार में से यह एक स्टूप है तो जैसे जो इस नहीं बनाये वो बंगला देश में पाकिस्तान म तो दरसल क्या है उसी में से यह एक स्टूप जो है जो दिख रहा है ऐसा महा एक महावंस नाम का एक स्री लंका का इसमें यह लिखा है कि 84 हजार इस्टूप बनाए गए वगर हमें इतने ज्यादा मिलते नहीं नहीं से चोरासी भी इतने बड़े इस्टूप नहीं मिलते हैं जो रियल्टी है वह मिलते हैं लुंबनी एक जगह है नेपाल में वहां उनका जन्म हुआ यानि उनकी मदर उस समय याद्टा कर रही होती है उन दवे पर उसके बाद कपिल बस्तू नेपाल में ही जगह है जहां पर उनका जो है यानि वहां के वह रहने वाले था दूसरी पर वहां से वह जो है बोधगया आए और बोधगया में जो है उनको ग्यान प्राप्त हुआ घर छोडने के बाद उसके बाद वह सार्माप गए वहां उन्होंने अपना पहला लेक्चर दिया वारानासी के पास फिर फॉर्थ वाला प्लेस जो है कुसी नगर है नेपाल के अरिया और टर्डर यह गार Rideaucanर का विढलने याट्र चृत में में चलाची महीं जैसे अपने राज गिर का नाम में उनक्ति कि नाम सुना और स्रावस्ती दाना काुशंबी के नाम सुना होगा है यह इन्होंने यात्रा जरूर क्या है मंगर दरसल क्या है कि यसे इतना है कि कि वहां पर यात्रा सिर्फ की है वागर सबसे ज़्यादा जो अच्छा टाइम एक्सपेंड किया है वो उन्होंने जो है स्रावस्की ओगर में और राजगीर ओगर में एक्सपेंड किया सबसे तीचिंग ओगर जो देते हैं उसके अंदर मित्यू का पर हुआ था कुछी नग करें तो यानि वुद्ध कभी भी यहां नहीं आये सिर्फ उनकी रेलिक्स जो है जो है रेलिक्स का मतलब यह है कि उनकी हड़्डियां उगरत हुई सी थी जो असो को मिली उसके अंदर उन्होंने जो है फड़ा एकात कुंचल सेंडल बूड मिला के और चोरासी हजार भाग यह सर क्या है इस टेंपिल का पीरिएड है सेवें सेंचुरी एड है सेवें तो रेट के पीची है यहां पुद्धिस मौंग बैढ़ जाता है और वह यहां पर लेक्चर हो करा देते हैं जो अपना उद्धिस देते हैं यह उद्धिस देने की एक जबाएस है इसको बनाया है इसके काफिन बाद है यह जिसे की वह थर्ड सेंचुरी भी सी यह एड सेंचुरी एडी सेवें दोनों पीरिएड यहां पर लिख रखेंगे लिए तो दरसल क्या है तो यहां जो आई है यहां देख रहा है बगवान को जो है यह कमल का पुल लिखाई दिया है यानि यह नोटस फ्वावर पर बैठ है और इन्हों ने जो है यह जमीन को टेच कर रखा है इसको केते हैं भूमी इसपर स्मुद्रा देख रहे हैं सब तो भबान बुद्ध ने यह जमीन को टेच करके कहा है साथी मानके कहा है कि मुझे संपूर ज्यान प्राफ्ट हो चुका है आपने जैसे बहुत सारे दिया देखा होगा अभय मुद्रा वेडिकेशन वाली देखा तो इसको भूमी इस पर लैंग तर्च स्टाइल केते हैं आसन होता ना तो यहां इसके पर देखना होगे जो फ्लावर सोगा रखे की जाएंगे यहां पर जैसे क्या है यहां पर जैसे क्या है यह मुनास्ट्री है तो जैसे मुनास्ट्री में जैसे मैंने अपनी चे मुनास्ट्री दिखाईगी यह मुनास्ट्री है तो यहां पर बहुत धिप्शू जो है जैसे यहां पर रहते थे तो जैसे कोई बहुत धिप्शू दस सा तो अगर वह गाउं में जाता है तो दरसल क्या है कि वह सब हर विप्ति का एक सम्मान करें तो यहां पर जैसे क्या है कुछ अगर आप एरोटिक स्कल्प्टिप देख रहे हैं तो यह सिर्प टीचिंग के लिए दिया गया है जो प्रोफिसर या टीचर यहां पर रहते थे वह वह उनको यह बताने की कुछिस करते थे कि अगर आप कंट्री साइड में जाएंगे अपने ब्रेन को कंट्रूर करना है नई तो आप में और एक आम यानि कोई फर्क रहने जाए तो इसलिए क्या है कि एक सम्मान के लिए वही में के स्किन में आपके स्किन में कोई जादा वह चीज यहां पर दिखाईगे रहे और इसका कोई में देना है इसका बात साइन से कोई लेना देना है ठीक ना सर्थ जैसे दस-पंद्र साल अगर कोई महा बहुत भिक्टू लेता है यहां पर और वह कंट्री साइड में जाता है तो कुछ माबेने बैठ ची हुई है कोई लिख नाहार आय कोई कुछ कर रहे है तो वह हcios में लמנाज तो वह यहां इस चीज को बताया गया है यहां पे कि भई जो है वह अगर आप जायें तो संभान करें सैयं से रहे हैं और कोई मतलब में नहें जैसे किया है बहुत बीचिfon की जिसे यह नहीं दिख रहा है। यह भी है जिस पर लाप्राइ जासर्टी है। जैसे यह है वैसे यह वह नीचे वाला है सर्य जो आपको नीचे मॉनाश्ट्री मेंगा वाइटी है। भाई सर्यूक्ट की इस कभी छत बचा हुआ है। इसको क्या है कि यहां मिल गई थी, उसकी क्या है, विसिंग से ऐसा रहता है सर। जैसे क्या है कि अभी यहां पे अगर 6 महीने आप छोड़ तो कोई security नहीं जाएगे, तो खुदी जैसे आप देखोगे कि कोई पत्थर उप्थर नहीं बचेगा, लोग ले जाएंगे. जैसे कि अगर यहां पे जैसे कि माले आप यह मान के चलते हैं कि कोई security नहीं है, security अगर नहीं रहती है, तो छे महीने में वैसे ही ले जाएंगे सब उठाके, तो 2000 यानि 500 साल पहले कोई इतनी ज्यादा security नहीं रहती है, तो लोग सब जिसकी जो इच्छा होती है, कोई में बाद में कोई और कहेगा, जो यहां पे टूरिस्टे वही कहेगा, जो यहां पे टूरिस्टे वही कहेगा, जो भाई नहीं यह पत्थर नहीं चुना है, है, मेरा यह जैसे क्या है, कि वेक्ति को एक teaching यह देते थे, जैसे systematic धिन से रहे, गाउं में जाए, लोगों का सम् जैसे क्या है, देखें, यह गेट कीपर है, जो वेलकम के लिए खड़े हुए है, यह देखें, नोटस फ्लावर इनके माउथ में है, देखें ना, पेसाची की सबसे सुन्दर और बड़ी मूर्थी है सब, जो यहां आपने देखें, इस से बड़ी मूर्थी, चाज में, 880 में बनाईगे हमें, हब होदा सा, इस सबस्कते ही आपके में और घृट बोधिया वाला जो टेंपिल है उसकी ठोड़ी कॉपी है हाँ हाँ थोड़ी बहुत मिलते है कोड़ी सी कॉपी है इसको कलस केते हैं इसको आमलक के ऊपट एक सिखर होता है यह यह तम्पल के ऊपर था खाया को दोम शेट था जैसे कि एक तरबन के तक ज इसका ऑफिसियल नेम है, इसको आमलक केते हैं, जो भड़े जैसा दिख रहा है आपको, जो लोटस फ्लावर की डिजाइन में है, तो लोटस फ्लावर पहला था उसको ऊपर यह रखा रहेगा, तो यह से यह कला स्केला आएका, और यह उपर वह यह लोटस फ्लावर वाली डि पूरी अग्रिकल्चर की यही डिसीजन इसी वह से जो है, सम्राद असोग ने डिसीजन लिया, यह एकोनॉमिक यह अच्छी थीज़ा है, और अग्रिकल्चर भी बहुत अच्छा था और पानी का सोर्स का है, यह रिवर दिख रही है, इसका नाम है बेतवा, यह यह पास मे लोहांगी हिल दिख रही है, वो विदीजा सहर है, सम्राद असोग उनकी वाइफ विदीजा को विलाउं करती है, देवी नाम की एक और अच्छी और यहां से जो है, देवी के लड़के का नाम था महेंद्र और लड़की का नाम था संग मिक्ता, यही से वह स्री लंका गए तो 20-25 km किलो मीटर वह कलकता ही कहला है, दस किलो मीटर पंदरा किलो मीटर तो यह पांच साथ किलो मीटर के distance है, इतना ज्यादा distance नहीं है सर जहां से, यह जो देख रहना बहुत पासमें है, दरसल क्या है विदीजा में ही लोग विदीजा को जानते थे, साची को लोग कम सांची एक जैसे क्या है कि एक रिलिजिस प्लेस हो जा जैसे मॉनाष्टियां है मौंकोगरा यहां पर रहते थे जुकेशन लेते थे कंट्री साइड में जाके बुद्धिजम को इंट्रूड्यूस करने का काम करते तो दूसरी चीज क्या है कि इसी के बगल में उदैगिरी की गफ़ाएं भी कहीं उदै इसकिशन तो आपको दिखेगी सर्फ यहां से लिए जिए जिए इसटी उसमें उमार गुफ्त इसकंद गुफ्त राम गुफ्त चंदर गुफ्त विश्क्रम अदेतोगरत उन्हों ने चे लिए बगवान विश्णू के लिए शियो के लिए इनक आपको हिंदु जैन सर्थ के लिए नितना हैं जैन के लिए। इसे मैं आपको इलोरा का उधारन का सुछना के कहला है। है कि लिए टेम्पिल है, बगल में बुद्धिष गुफा है, फोचे भगल में जैन गुफा है। अगर वहां जाएंगे, तो तीनों के अंदर सिर्फ वैचारिक मद्भेर हैं, मगर यह रहते एक साथ नहीं के सड़, इनके मनुम्मेंग सापस में कोई नहीं चोड़ता गया, बेसिकली जो इन्वेडर आये, उन्हों न तो जी से, मेरा यह कहने का मुझे तो दरसल क्या है कि यह विदीसा सहर हो गया और यह जो जगत ती यह पहले से ही फ्लेट थी इसलिए उन्होंने क्या है, शम्राडसोग ने यही बनाने का जोड़ता है, दूसरी चीज़ क्या है, उनकी वाइप में भी उनको प्रेस किया, आप यहां पर मुनास्क्री और बनाई है, तो कलिंग युद्धी के बाद, उन्होंने यही कहा था कि भाई में वेपन्स नहीं उठाऊंगा, सोल विक्ट्री करूंगा, दिन से लोगों को जीतूंगा, उसी का एक प्रोसिस थाथा, कि नान वाइलेंस के प्रिंस्पल को अपना के उन्होंने यह प्रक लिया, यह भार प्रिंस्क नाम का राजा आया, आपने नाम सुना और एर इंडिया का एक स्लाइट क्रेशन उसने कुछ काम किया बद्धर्म के लिए, बगर बाद में कोई ऐसा राजा नहीं हुआ, जिसने बद्धर्म के लिए ज्यादा काम किया हो, तो जैसे सात्माहन राजा है, आपने बगर उनका जब लड़का आया अगनी में, तो उसने भी बद्धर्म के लिए काम किया, जो छोटा सा इस्टूपा है, उसको बड़े स्टूपा में चैनि कर दिया, जो वहां जो देखने रहा है, तो इस तरह से क्या है कि डिफ्रेंट डाइनिस्ट्रियां आती गई और उन सर्वाइब करते से, जब इन्वेडर जादा आने लगे सकता है, तब यहां से भग्द है सकता है, जैसे फुच्छोष अजंता की तरह पेलोरा की तरह विधर जह है, साउस में, जहां तो उनको पॉलिटिकल इस्टेबिल्टी मिने लोगा है, जहां तो उनको पॉलिटिकल सर्वाइब करते से, जहां तो उनको पॉलिटिकल इस्टेबिल्टी मिने लोगे सकता है, जहां तो उनको पॉलिटिकल इस्टेबिल्टी मिने लोगे सकता है, जहां तो उनको पॉलिटिकल इस्टेबिल्टी मिने लोगे सकता है, जहां पॉलिटिकल इस्टेबिल्टी मिने झाल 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 झाल